नमस्कार दोस्तों, आप सभी को RK hotspot study channel पे मैं अमित साहू बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम लोग उपेंद्र सिंह का क्लास नंबर थ्री पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें पाठ्यात्मक एवं पुरातात्विक स्रोतों का व्याख्या के बारे में जिक्र किया गया है। इसको हम लोग विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे और मैं इतने अपने गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आज अगर आप ध्यान से अध्ययन कर लिया और ध्यान से मेरी बातों को सुन लिया और साथ ही साथ आप नोट्स करके चले तो आने वाली पुस्तक उपेंद्र सिंह पुस्तक अगर आप पढ़िएगा तो आपको विस्तार से समझ में आएगा और कोई ऐसा शब्दावली या कोई ऐसा शब्द नहीं होगा जो आप नहीं समझ सकिएगा। तो ध्यान दीजिएगा, बस मेरा इतना ही है। और साथ ही साथ मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि चैनल को like share और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाइएगा जिससे आपको आने वाली पूरा लेक्चर आपको मिले। मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको उपेंद्र सिंह, साथ ही साथ नितिन सिंघानिया, संजीव वर्मा सभी पुस्तकों का निचोड़ आपको इसी चैनल के माध्यम से दूंगा, जो आपको पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो आइए देखते हैं पाठ्यात्मक एवं पुरातात्विक स्रोतों की व्याख्या के बारे में कि क्या जिक्र किया गया है और क्या है, ताकि हम इससे पहले वाले लेक्चर में ही पाठ्यात्मक स्रोतों, पाठ्यात्मक एवं पुरातात्विक स्रोतों की स्रोत की व्याख्या नहीं किए थे, है ना। इसका इतिहास लेखन के क्रम में क्या क्या महत्व था इसके बारे में हम लोग पहले से पढ़ चुके थे। अब इसका क्या क्या स्रोत मिला है जो पाठ्यात्मक भी है और पुरातात्विक है, उसका व्याख्या के बारे में हम लोग देखते हैं। तो इसको जानने से पहले हम देखते हैं कि उपेंद्र सिंह के द्वारा पुस्तक में, है ना, कल्हण नाम के एक महान इतिहासकार, महान इतिहासकार का चर्चा किया गया, जिसका जन्म कहाँ पर हुआ था। जन्म अब जानते हैं, बताइए, कश्मीर में। कहाँ पर हुआ था? कश्मीर में जन्म हुआ था, है ना। कौन सा परिवार में? एक ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ था। किस परिवार में? ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ था। और जब ब्राह्मण परिवार में जन्म तो इनको काफ़ी लगाव था पुस्तकों से, पुस्तकों पढ़ने, पुस्तक के, पुस्तकें पढ़ने पर काफ़ी लगाव था इनको, पुस्तकें पढ़ने पर काफ़ी लगाव था। तो इसलिए उन्होंने अथक प्रयास से इतिहास जानने का उनमें काफ़ी जज्बा था, है ना। और साथ ही साथ हुनर भी था, है ना, ऊपर वाला के दिया हुआ इसके पास हुनर भी था और खुद मेहनत करने का एक जुनून था, जज्बा था, जिसके बदौलत उन्होंने दो वर्ष, दो वर्षों का कठिन परिश्रम किया, दो वर्षों का कठिन परिश्रम किया। और उस समय के, उस समय में जितना भी स्थापत्य कला, स्थापत्य कला, मूर्ति कला, स्थापत्य कला, मूर्ति कला, जो भी सिक्के तो हम नहीं कहेंगे, जो भी मृदभांड थे, मृदभांड, जो भी मृदभांड और अभिलेख, अभिलेख जो उनके द्वारा पढ़ा जा सका, है ना। ताकि बाद में तो हम देखें अशोक अभिलेख जो भी था ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि में तो जेम्स प्रिंसेप के द्वारा सत्रह सौ नवासी में पढ़ा गया। तो उस समय उनको ज्ञात में दो वर्षों का कठिन परिश्रम करने के बाद जो इस सब का निचोड़ निकाला, उन्होंने एक पुस्तक की रचना किया। उन्होंने एक पुस्तक की रचना की, की पुस्तक की रचना की। पुस्तक का नाम पता है कि नहीं? कब? ग्यारह सौ ग्यारह सौ पचास ईस्वी में। कब? ग्यारह सौ पचास या अंठावन था, कंफर्म नहीं है, ग्यारह सौ पचास या पचपन था। अब बताइए, थोड़ा सा हम याद करते हैं। अच्छा, ग्यारह सौ पचास ईस्वी में ही, ग्यारह सौ पचास ईस्वी में पुस्तक की रचना की, उसका नाम था रजत रंगिनी। किसी को पता है कि रजत रंगनी का मतलब क्या है? रजत रंगनी का मतलब था राजाओं की नदी, राजाओं की नदी। ये पुस्तक की रचना की इन्होंने, किसने? कल्हण ने। कब? दो वर्षों का कठिन अथक परिश्रम करने के बाद उसने एक, उन्होंने एक निचोड़ निकाला कि किसके का परिश्रम किया, कौन सा विषय पे? स्थापत्य कला के विषय पे, मूर्ति कला, मृदभांड और अभिलेख का जो उन्होंने किया। अथक परिश्रम करने के बाद इन्होंने एक निचोड़ निकाला। कैसा निचोड़ निकाला? रजत रंगनी लिखा। उन्होंने रजत रंगनी को इस प्रकार से लिखा कि उन्हें अतीत की घटनाओं को लिपिबद्ध किया, है ना। अतीत में जो भी घटना घटा उसको लिपिबद्ध किया, है ना। लेकिन आधुनिक भारत में जो भी लेखक है उनसे तो स्वाभाविक बात है कि ये अलग हो ही सकता है, लेकिन भी अपने ज़माने में ये काफ़ी मशहूर तरीके से सामने आए और अपने आप को एक कवि और एक कवि के रूप में जाने गए, है ना। तो अब <clears throat> देखते हैं इतिहास के दृष्टिकोण से प्राचीन पाठों का अध्ययन किस प्रकार से किया गया। इतिहास के दृष्टिकोण से प्राचीन पाठों का अध्ययन किस प्रकार से किया गया, है ना। इसको लिख लीजिए, है ना, इतना सा मिटा देते हैं, देखिए समझाने के लिए था। तो इतिहास के दृष्टिकोण से प्राचीन पाठों का अध्ययन किस प्रकार से किया गया, इसके बारे में हम जानते हैं। तो प्राचीन पाठों का अध्ययन करने के लिए बहुत सारे संस्थाएं बने, है ना। कौन कौन सा संस्था बने वो तो हम पिछले लेक्चर में आपको बता चुके थे। तो प्राचीन पाठ का अध्ययन करने के लिए सबसे पहले पुरातात्विक स्रोतों की ओर ध्यान दिया गया, फिर पुस्तकों की ओर ध्यान दिया गया, एपिक्स पढ़ा गया, बहुत सारे काव्य, वेद पढ़ा गया, तमिल साहित्य पढ़ा गया। एक हम आपको चार्ट बना देते हैं कि कौन से ईस्वी में कौन सा पाठ्यक्रमक पुस्तकें जो थे, है ना, जो प्राचीन ग्रंथ थे उनको पढ़ा गया। ये चार्ट बना देते हैं, आप ये चार्ट को बना लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाएगा। इन सब पुस्तकों के माध्यम से इतिहास लिखने, इतिहास गढ़ने के विषय में काम किया गया। इन सब पुस्तकों की एक बार लिस्ट देखिए, उसके बाद हम बताते हैं कि क्या है। तो इसका लिस्ट हम बना देते हैं एक बार आप लोगों को कि कौन सा ईस्वी में कौन सा पुस्तक, ये तो आप नोट कर लिए होंगे, स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं।
तो इसका चार्ट हम बना देते हैं कि कौन सा कब शुरू किया गया है ना। तो सबसे पहले 500 ईस्वी में, थोड़ा याद नहीं हम भी देख के, वेद का रचना हुआ, वेद से वेदांग बने, वेदांग बने। वेदांग में कौन कौन से अंग थे वो तो अब पता है, है ना। कमेंट बॉक्स में नीचे हम जब तक लिख रहे हैं आप कमेंट कीजिए। वेदांग से, वेद से वेदांग बने 500 ईस्वी में। फिर से आपका वैदिक साहित्य, फिर महाभारत का रचना हुआ, महाभारत, रामायण, महाभारत, फिर से रामायण, महाभारत, महाभारत, रामायण, पाँच सौ ईसा पूर्व में यह है, है ना। महाभारत और रामायण आपका चार सौ ईस्वी में है, कॉमन एरा। महाभारत चार सौ ईस्वी में है, रामायण आपका तीन सौ ईस्वी में है, रामायण आपका तीन सौ ईस्वी में है। फिर पुराण आपका छः सौ ईस्वी, छः सौ ईस्वी में पुराण, पुराण आपका छः सौ ईस्वी में है, है ना। धर्म सूत्र तीन सौ ईस्वी में है, तीन सौ, तीन सौ ईसा पूर्व में आपका धर्म सूत्र है, धर्म सूत्र तीन सौ ईसा पूर्व में धर्म सूत्र है। और, और आपका संगम साहित्य तीन सौ ईस्वी में है, संगम साहित्य तीन सौ ईस्वी में है और तीन सौ ईसा पूर्व में आपका स्मृति और त्रिपिटक है। तीन सौ ईस्वी में, तीन सौ ईसा पूर्व में और एक देखिए त्रिपिटक है जो बौद्धों का ग्रंथ था, त्रिपिटक, त्रिपिटक। और तीन सौ ईस्वी में, तीन सौ ईस्वी में ही संगम साहित्य का रचना हुआ, संगम साहित्य का रचना हुआ। तीन सौ ईसा पूर्व में आपका त्रिपिटक का रचना हुआ और तीन सौ ईस्वी में ही संगम साहित्य का रचना हुआ। यह दक्षिण भारत के लिए है, यह दक्षिण भारत के त्रिपिटक कौन कौन से त्रिपिटक है उनके बारे में बताइए। वेदांग, वेदांग जो वैदिक साहित्य से थे, वैदिक साहित्य, वैदिक साहित्य ही इसमें बने। और, और तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम है ना, तिरुकरल, तिरुकुरल भी छः सौ ईस्वी में, और तमिल महाकाव्य शिल्पाधिकारम और मणि मेकलई है ना, ये यहाँ पे देखते हैं छः सौ ईस्वी में, छः सौ ईस्वी में दोनों का रचना हुआ। छः सौ ईस्वी में, ये नोट सब कर लीजिएगा। छः सौ ईस्वी में दोनों का रचना हुआ। कौन कौन से साहित्य का, तो आपका तिरुकुरुल, तिरुकुरुल, तिरुकुरल, तिरुकुरल और शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकरम, शिल्पाधिकारम और मणि, मणि, मणि मेकलई, मणि, मेकलई, इसका रचना हुआ, ये अब बना लीजिएगा। और इसी में जैन साहित्य, जैन धार्मिक साहित्य पाँच सौ ईस्वी में, और पाँच सौ ईस्वी में जैन साहित्य का, पाँच सौ ईस्वी में जैन साहित्य का, जैन साहित्य, ये सब रचना हुआ। अब इसको नोट कर लीजिएगा, अब इसको नोट कर लीजिएगा, है ना। तो देखिए, हिंदू का ग्रंथ वेद से शुरू होता है। वेद, वेद सबसे पहले चार प्रकार से है। यहाँ पे देखिए वेद चार प्रकार से वेद है। कौन कौन सा वेद अब बताइए, कौन कौन सा वेद? हाँ बहुत अच्छा, ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद और चौथा है सामवेद। वेदांग में, वेदांग में उपनिषद, उपनिषद और बताइए अरण्य, अरण्य और ब्राह्मण, ब्राह्मण और, और कुछ पुराण। पुराण बाद का रचना है कि वेदांग का ही रचना है? पुराण बताइए, कंफर्म नहीं है, इसको लिखिए। फिर से त्रिपिटक में, त्रिपिटक बताइए, त्रिपिटक कौन कौन सा त्रिपिटक है बौद्ध ग्रंथ में? त्रिपिटक एक बार बताइएगा हमें। हम्म, ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आप लोग जब कर रहे हैं। सूत पिटक, विनय पिटक, सूत पिटक, विनय पिटक और चौथा तीसरा है अभिधम्म पिटक। ये सब पाठ्यात्मक, पाठ्यात्मक स्रोत में आ रहा है कि हमको पढ़ने के मिला। जब वेद मिला 500 ईसा पूर्व वेद हुआ, 400 ईस्वी में हमको महाभारत मिला। ये सब दोनों इपिक्स है। क्या है ये? हिंदू इपिक्स है। यहाँ पे देखिएगा ये हिंदू इपिक्स है, हिंदू इपिक्स, इसको हिंदू इपिक्स की संज्ञा में दो हिंदू इपिक्स का नाम अगर आपको पूछे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो बताइएगा महाभारत और रामायण। पुराण आपका छः सौ ईस्वी में आया, यहाँ पे पुराण नहीं हो सकता, यहाँ छः सौ ईस्वी में पुराण आया, पुराण, पुराण छः सौ ईस्वी में। तीन सौ ईसा पूर्व आपका धर्म सूत्र आया, धर्म सूत्र में ही आपका मनुस्मृति है, मनुस्मृति, मनुस्मृति महाकाव्य जो ब्राह्मणों को द्वारा दिया गया। धर्मसूत्र में ही इसी का टीका, इसी का टीका करके, इसी का टीका करके वैश्यों के द्वारा, वैश्यों के द्वारा बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया गया, बौद्ध धर्म का संरक्षण दिया गया वैश्यों के द्वारा। हम बौद्ध धर्म आगे पढ़ेंगे विस्तार से। और वैश्यों के द्वारा संरक्षण प्राप्त होकर त्रिपिटक, त्रिपिटक का रचना की गई, जो सूत पिटक, विनय पिटक जो था, ये दोनों के बारे में। उसके बाद तीसरा में अभिधम्म पिटक बना, है ना। फिर संगम साहित्य देखते हैं। संगम साहित्य का रचना दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में जिक्र होता है। तिरुक्कुलूर, है ना, शिल्पाधिकार, मरमनी मेकलई और एक जैन साहित्य होता है जो पाँच सौ ईस्वी या पाँच सौ ईसा पूर्व, पाँच सौ ईस्वी में ही जैन साहित्य का रचना होता है। तो ये, ये सब आप लिख लीजिए, है ना, नोट्स कर लीजिए। इसके बाद हम आगे आपको बताते हैं।
ये सब नोट्स कर लिए आप, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम थोड़ा साइड हो जाते हैं। यहाँ पे अगर कोई चीज़ ऐसा समझ में नहीं आया, वेदांग में देखिए, वैदिक साहित्य में वेदांग, उपनिषद, आरण्यक, ब्राह्मण, ये सब का रचना हुआ है ना। पुराण में विष्णु पुराण, भागवत पुराण, ये सब कितना पुराण है, बत्तीस की चौंसठ पुराण, इतना पुराण है, वो देख लीजिएगा आप, है ना। ये माइथोलॉजी का प्रश्न है आपका, माइथोलॉजी में ये सब आता है। और यहाँ तक मिटा देते हैं अब, ठीक है, लिख लिए होंगे, मिटा देते हैं अब। देखिए प्राचीन ताम्रपत्र जो है ना, तालपत्र का पांडुलिपि के बारे में यहाँ पे बताया गया पुस्तक में, है ना। प्राचीन तालपत्र पांडुलिपियों के बारे में बताया गया, इसके बारे में बताया गया प्राचीन तालपत्र। तालपत्र का इतिहास आपको बहुत कम ही पता होगा, यूट्यूब में तो हमको लगता है कि ना के बराबर ही बताया गया होगा। तो प्राचीन तालपत्र पांडुलिपियाँ, प्राचीन तालपत्र पांडुलिपियाँ, इसका इतिहास हम देख लेते हैं। सबसे पहले आप तालपत्र के बारे में जानते हैं कि तालपत्र है क्या। तो तालपत्र जो आपका है वो है आपका जो ताल के पत्तों से बनाया जाता था, जो इस टाइप से होता था। जैसे देख लीजिए, ये ताल के पत्तों से है, ताल के पत्तों को बनाया गया, ये ये हो गया। इसका बीच में और ये छिद्र है आपका, ये छिद्र है आपका, है ना, ये छिद्र है, इसमें धागा, सफ़ेद धागा, सफ़ेद धागा लिपटा होता था। और ये आपका तालपत्र, ये लकड़ी का बना, लकड़ी का बना गुटका होता था, जो ऊपर में तालपत्र को दबा दिया जाता ताकि जो जो ये था पेज था, मतलब जो ये था, है ना, ये पन्ना आपका बाहर नहीं जा जा सकता था। तो ये लकड़ी का बना हुआ आपका सपोर्ट दिया जाता था, ये लकड़ी का बना हुआ रहता था, ठीक है। ये दोनों लकड़ी का बना हुआ, बीच में धागा उसमें दिया जाता था, यहीं पे लिखा हुआ रहता था। जो भी आप यहाँ पे लिख सकते थे। यह था तालपत्र। तो प्राचीन तालपत्र पांडुलिपियाँ कैसे बनाया जाता था, तालपत्र पांडुलिपियाँ, है ना। तो हम यहाँ पे देखते हैं ना कि चीन में, सबसे पहले हम देखते हैं ना कि चीन में, चीन में कागज़ का जो आविष्कार था ना, कागज़ का, इसको बना लीजिएगा आप, है ना, कागज़ का आविष्कार तीसरी यानी दूसरा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हो चुका था। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में कागज़ का आविष्कार चीन में हो चुका था। चीन में तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में कागज़ का आविष्कार आपका हो चुका था। पर भी, है ना, पर भी ये प्राचीन तालपत्र का उपयोग कहीं ज़्यादा चलता रहा जब तक उन्नीसवीं सदी तक, उन्नीसवीं सदी में इंक का प्रयोग, इंक का प्रयोग जब शुरू हुआ तब भी हम देखते हैं ना कि तालपत्रों का, तालपत्रों का प्रयोग होता रहा। बट भले ही इसमें बहुत सारे, बहुत सारे, बहुत सारे साइंटिफिक तरीका से यानी वैज्ञानिक विधि से, वैज्ञानिक विधि से इनका संरक्षण को उपाय किया गया, विधि से संरक्षण के इनका उपाय किया गया, तो भी तालपत्र का प्रयोग किया ही गया। तो आइए इसके बारे में हम देखते हैं, है ना। तो <clears throat> बता रहा है, देखिए इसका इतिहास ना, जो ये पेज, ये कागज़ का जब तालपत्र का कागज़ का शुरुआत तो आविष्कार तो तीसरी शताब्दी में हो गया, है ना, लेकिन इसका विस्तार, इसका विस्तार कब हुआ वो थोड़ा आप देखते हैं। इसका विस्तार जो हुआ ना वो चौथी शताब्दी में हुआ। चौथी शताब्दी, चौथी, चौथी शताब्दी, चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में कब? जब सुई वंश के द्वारा, सुई वंश, सुई वंश के द्वारा। इसका डेट कितना है थोड़ा देख लेते हैं, को अच्छा से याद नहीं है सुई वंश का डेट, है ना। हम्म, देख लेते पाँच सौ इक्यासी छः सौ अठारह, पाँच सौ इक्यासी ईस्वी से छः सौ अठारह सुई वंश है। और एक थांग काल था, एक थांग काल छः सौ अठारह से नौ सौ सात, एक थांग काल छः सौ अठारह से नौ सौ सात, ये ईस्वी की बात कर रहा है इस समय। तो <clears throat> देखते हैं यहाँ पे विस्तार।
तो हम देख रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं कि प्राचीन तालपत्र और पांडुलिपियों का विस्तार कैसे हुआ, है ना। तो हम विस्तार से पहले तो उसका आविष्कार के बारे में जानते हैं, है ना, और वो कहाँ तक चल रहा है। उन्नीसवीं सदी में जब इंक का प्रयोग हो गया ना, जब इंक का प्रयोग उन्नीसवीं सदी में हो गया, जो मोर के पंखों से कागज़ों पे, है ना, कागज़ों प्रेस का उपयोग हो होने लगा, है ना, उस समय तक भी, है ना, ये तालपत्रों का प्रयोग किया जाता रहा। हाँ, बतौर हम इसमें मानेंगे कि बहुत वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया गया इसमें, ताकि इनको सुरक्षित रखा जा सके। तो हम थोड़ा आगे देखेंगे कि कौन-कौन से वैज्ञानिक विधि इसमें उपयोग किया गया, कैसे कैसे इनको बचाने, इनको संरक्षण करने का प्रयास किया गया। हम थोड़ा देर में देखते हैं अभी इसी में। तो हम पहले देखते हैं इसका विस्तार कैसे हुआ प्राचीन तालपत्रों का। तो चीन का चीन में ना कागज़ का आविष्कार तीसरी शताब्दी में हो चुका था। कागज़ मतलब, कागज़ मतलब ये तालपत्र, इसको कागज़ मतलब ये तालपत्र। तालपत्रों का आविष्कार चीन में आपका तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हो चुका था। लेकिन इसका विस्तार, अगर हम इसका विस्तार देखें, है ना, अगर हम इसका विस्तार देखें तो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में सुई वंश, कौन सा, सुई वंश के समय में, सुई वंश के समय में ना चौथी शताब्दी विस्तार कैसे हुआ। सुई वंश के समय में एक बहुत बड़ा प्रयोग हुआ। एक बहुत बड़ा प्रयोग कौन सा हुआ, पाँच सौ इक्यासी ईस्वी से छः सौ अठारह ईस्वी तक जब सुई वंश चला तो उस समय का बहुत बड़ा विस्तार हुआ। इस समय ना कागज, सॉरी, काठ पे ना छपाई का काम शुरू हो कर दिया गया। काठ पर छपाई का काम शुरू कर दिया गया। काठ पर छपाई का काम, इस सबको नोट करते चलिएगा, पेज और पेन और कॉपी लेके बैठिएगा, ठीक है ना, नोट करते चलिएगा, या स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं बाद में एक ही बार, लेकिन उतना अच्छा से समझ में नहीं, अगर हम नोट करते चलिएगा, हम जैसे जैसे बोल रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा। तो सुई वंश के समय में ना आपका काठ पर छपाई का काम शुरू हो गया। तो जब काठ पर छपाई का काम शुरू हुआ, है ना, तो जाहिर सी बात है जब काठ में छपाई का काम शुरू हो गया तो ये इसमें ताकि काठ का जब छपाई कम हुआ ना तो कागज़ का आविष्कार यहाँ पे हो चुका था। तो काठ में छपाई का काम जैसे शुरू हुआ तो काठ में छपाई होता था तो काठ कितनों भी, काठ मतलब समझ रहे हैं लकड़ी का टुकड़ा, काठ मतलब होता है, याद रखिएगा, काठ मतलब होता है लकड़ी का, लकड़ी का टुकड़ा, काठ मतलब होता है लकड़ी का टुकड़ा। तो ये जब काम हुआ तो लकड़ी का टुकड़ा अब कितनों बनाइए तो लकड़ी कितनों भी छोटा कीजिए तो आपको मोटा रहेगा, लेकिन ताल पत्र तो था, ताल है ना, जो जो पत्ता था वो चौड़ा भी था, है ना, और पतला भी हुआ करता, तो उसमें अच्छा से लिखाई का भी काम, अच्छा से छपाई का काम भी हो जाता था। तो इसका आविष्कार हुआ। तो सुई वंश के समय में जब काठ पे छपाई का काम शुरू हो गया तो उन्हों उनका दिमाग में आया कि क्यों ना हम इसको ताड़ पत्र पे ही या तालपत्र पर ही इसको छापा जाए, है ना, जिससे आसान भी होगा, और उसको धागा से पिरो दिया गया, है ना। इसका था नौ नौ इंच टू नौ का एक पेज बनाया गया नाप का, और पूरा छपाई का काम किया गया।
है ना। तो यही यहाँ से शुरू हुआ सुई वंश में और ये एकदम पूरा विस्तार रूप ले लिया थांग काल तक। थांग काल तक ये केवल चीन में यहाँ पे चल रहा था, है ना। कागज़ काठ पे छपाई काम से होते हुए ये ताड़पत्रों का निर्माण किया, वहाँ पे पांडुलिपियों को अच्छा से सजाया, अच्छा से उसमें कलात्मक रूप दिया गया, है ना। और ये यहाँ किया गया। और थांग काल में ये भारतीय उपमहाद्वीप तक आ गया। भारतीय उपमहाद्वीप तो चाइना है ही, तो भारतीय उपमहाद्वीप पूरा तरीका से भारतीय उपमहाद्वीप को अपने अधीन ले लिया। अधीन ले लिया मतलब उपमहाद्वीप में पूरी तरह से ये फैल गया थांग काल, यानी छः सौ अट्ठारह से लेकर नौ सौ सात तक थांग काल तक ये तालपत्र ना पूरा भारत के साथ साथ अफगानिस्तान, श्रीलंका, भूटान, पाकिस्तान, आधुनिक बांग्लादेश, आधुनिक, है ना, यहाँ तक पूरी तरह से अपने प्रचार प्रसार के तौर पे पूरा यहाँ तक ले लिया इसको। तो यहाँ ये हुआ, है ना, ये था तालपत्र का इतिहास। अब देखते हैं इसका संरक्षण। संरक्षण के लिए क्या क्या किया गया है ना, थोड़ा सा हम देख लेते हैं। तालपत्र का नामकरण यहाँ पे दिया हुआ है, तो किसको कौन भाषा में क्या कहा जाता है ये शायद अगर पूछ दिया है ना, पूछ दिया जाए तो आप बता सकते हैं, ताकि UPSC जैसे एग्जामों में यार आजकल इतना कंपटीशन टफ हो गया है कि कहीं से भी कोई क्वेश्चन बना देते हैं। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए, है ना, तब तक हम साइड में इसको लिख लेते हैं, है ना। संस्कृत में तालपत्र और इसको कौन सा भाषा में क्या बोला जाता है उसको हम यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है ना। तो इसको आप नोट कीजिएगा। हम्म, यहाँ पे लिख दें कि इसी को मिटा देते हैं, ठीक ना, इसी को मिटा देते हैं। और कोई भी फैक्ट छूटना नहीं चाहिए, केवल फैक्ट है या किसको किस नाम से कब बोला जाता है वो स्क्रीनशॉट आप ले लिए होंगे, मुझे आशा है इस चीज़ का। तो अब देखिए यहाँ पे कोई भी फैक्ट ना हम लोगों से छूटना नहीं चाहिए, चाहे जो भी फैक्ट हो, है ना, वो हमके हम हम लोगों को पता रहेगा तब तो हम एग्ज़ाम क्लियर कर सकेंगे, कोई भी एग्ज़ाम, है ना। तो इसलिए कोई भी फैक्ट हम लोगों से छूटा हुआ नहीं रहना चाहिए। तो देखिए कभी-कभी पूछता है कि तालपत्र का नामकरण, है ना, तो कभी-कभी यह चीज़ पूछ देता है। एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा कैमरा में थोड़ा सा गड़बड़ी हो गया था, थोड़ा सा, हाँ अब ठीक हो गया। हम्म, तालपत्रों का नामकरण क्या पूछ रहा है, दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को, बताइए कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग, दिख रहा है ना? हम्म, हम्म, ठीक है। तालपत्र का नाम तालपत्र का नाम के बारे में जानना है। तो तालपत्र का क्या नाम है? सबसे पहले संस्कृत में, संस्कृत में ही इसको तालपत्र कहा गया है। तमिल में अलई कहा गया है, तमिल में अलई कहा गया है। इसी तालपत्र को तमिल में अलई कहा गया। और एक दो भाषा है शायद दिया हुआ, साइट चेक कर लेते हैं हम। तालपत्र है ना, संस्कृत में तालपत्र और तमिल में ओलई के नाम से जानता है। सॉरी माफ़ कीजिएगा, ओलई के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? ओलई के नाम से आपका ये जाना जाता है, ठीक ना। अब एक खजूर के पत्ते, ये ता, ताड़ के पत्ते, किसका? ताड़ के, उसे तालपत्र कहा गया है। संस्कृत में यह बोला जाता है तालपत्र और तमिल में ओलई कहा जाता है। अब एक खजूर के पत्ता होता है, खजूर का पत, खजूर का पत्तों पे जो रचना किया जाता है, पत्तों पर जो रचना किया जाता है उसको क्या चीज़ बोला जाता है? अब वो देखिए यहाँ पे खजूर के पत्तों के लिए सब नोट्स करते चलिए। खजूर के पत्तों के लिए संस्कृत में और तमिल में ताली कहा जाता है, दोनों संस्कृत और तमिल में, संस्कृत प्लस तमिल बराबर ताली कहा जाता है। क्या? ताली ही कहा जाता है। इसमें अलग अलग नाम है, लेकिन ये दोनों में खजूर के पत्ते को ताली ही कहा जाता है। इसका इंग्लिश में नेम भी दिया हुआ है, इंग्लिश में भी क्रायोफा, इंग्लिश में नाम है क्रायोफा, क्रायोफा, क्रायोफा अम्ब्राकुलेफेरा, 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 ये आप लिख लीजिएगा, ठीक ना। ये आपका फैक्ट था, हम इसको बता दिए आप लोगों को, है ना। इसको आप लोग नोट्स कर लीजिएगा। और ताल और तमिल में पनई कहा जाता है, ठीक ना। हम आपको बता दिए हैं इतना तक सेंटीमीटर है। धागा उगा में आपको हम पहले बता चुके थे, यहाँ पे डिटेल्स दिया गया कि किस टाइप से धागा में बांटा जाता है, है ना। अब इसका संरक्षण का उपाय हम देखते हैं। संरक्षण के लिए कौन कौन सा प्रयोग किया गया है, है ना। तो हम देख लेते हैं एक बार। थाइमोल है, थाइमोल, थाइमोल, ओ साइंस में नेम है, इस सबको देख लीजिएगा। थाइमोल, क्लोरोमेंट है ना, फॉर्मल्डिहाइड, फॉस्फीन और ethyl oxide. Formaldehyde, phosphine, ethyl oxide, इन सभी का प्रयोग इनके संरक्षण के तौर पे किया। क्यों संरक्षण? ताकि इसमें धूल कण से इसको बचाया जा सके, दीमक से बचाया जा सके और बहुत सारे चीज़ें जो होता है जो ताकि पता है डिकम्पोज हो जाएगा, ऑलरेडी हम जान रहे हैं, तो इन सभी से बचाने के लिए फॉर्मल एसिड ये सब चीज़ों का प्रयोग, फॉर्मल्डिहाइड, इथाइल है ना, थाइमल, ये सब का, क्लोरोमेंट, ये सब का प्रयोग करके इन सभी चीज़ों का संरक्षण किया जा रहा है ताकि भविष्य में है ना जो भी चीज़ हो, कैसे कैसे क्या हुआ नहीं हुआ, विस्तार से हम जिसका जानकारी ले सके। तो यही तालपत्रों का बारे में, संरक्षण के बारे में इतना हमको गहन विषय के साथ चिंता करना पड़ता है ताकि इतिहास के बार बारीकियों को हम समझ सकें। तो ये यहाँ पे लिख लिए होंगे, संस्कृत में तालपत्र और तमिल में ओलई कहा जाता है। तालपत्र तालपत्र और खजूर के पत्तों के रचना को, है ना, पत्तों का रचना को क्या कहा जाता है? तो संस्कृत तमिल में दोनों में ताली कहा जाता है, ताली कहा जाता है। यहाँ तक आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हुआ। अब इसका आगे, इसका आगे है, इसका आगे अगर भाग, अगर कोई भाग है ना फटा हो गया या क्षतिग्रस्त हो गया तो उसके मरम्मत के लिए इसको पॉलीविनाइल एसीटेट तथा मिथाइल सेलुलोज के घोल में डुबा दिया जाता है। अगर कोई भी चीज़ पॉलीविनाइल एसीटेट और मिथाइल सेलुलोज, पॉलीविनाइल एसीटेट है ना, हिंदी में ही लिख देते हैं, अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए पॉलीविनाइल एसीटेट, एसीटेट का घोल में, और एक हो मिथाइल, मिथाइल क्या है, methyl cellulose, methyl cellulose, methyl cellulose के अगर कोई भाग फटा गया, जैसे ये तार तालपत्र है, है ना, तो इसका कोई भाग फट गया या कुछ भी हो गया, है ना, तो अगर फट गया तो ये पूरा बर्बाद हो जाएगा। तो इसी में घोल में फटे नहीं, इसका मरम्मत हो सके, है ना, तो इसी के लिए इसको पॉलीविनाइल एसीटेट है ना, पॉलीविनाइल एसीटेट और मिथाइल सेलुलोज के घोल पे डुबा के, है ना, इसको एकदम इतना बारीक से काम किया जाता है, इसमें वर्क किया जाता है, इतना पतला और इतना मुलायम हो जाता है, तैलीय रूप में हो जाता है, है ना, कि एकदम आपको कागज़ को छूने का एकदम तरह लगे। कागज़ जैसे छूते हैं ना, जो कोई भी कागज़ इतना पतला और इतना मुलायम होता है ना, कोई भी कागज़ छूने के क्रम में, जैसे देखिए ये भी कागज़ जितना आपका पतला और मुलायम लग रहा है ना, उतना ही पतला और मुलायम ये पॉलीविनाइल, पॉलीविनाइल एसीटेट और मिथाइल सेलुलोज के घोल में अगर हम तालपत्रों को डुबा दें, है ना, तो इतना ही आपको ये मुलायम लगेगा, है ना, छूने में। तो ये आपका मरम्मत के लिए अब किया जाता है, है ना, ताकि <clears throat> भविष्य में होने वाली क्षति से इसको बचाया जा सके और इसको संभाल के रखा जा सके, है ना, ताकि ये हमारे ऐतिहासिक धरोहरों के रूप में है, है ना, ताकि ऐतिहासिक धरोहर है, है ना, इसलिए पांडुलिपियों का संरक्षण हमारे लिए अति महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आइए अब हम देखते हैं कि उसके नेक्स्ट में क्या कह रहा है उसके बारे में हम देखते हैं। तो वेद के बारे में डायरेक्ट यहाँ पे बताया गया वेद के बारे में। तो वेद के बारे में तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि चार वेद हैं, है ना। तो उसी के बारे में अब हम विस्तार से पढ़ेंगे। जिक्र करते हैं उपेंद्र सिंह पुस्तक में आगे तालपत्र पढ़ने के बाद एक वेद के बारे में। तालपत्र के बाद हमारे जिक्र आता है यहाँ पे वेद के बारे में। वेद के बारे में जिक्र आता है, मैंने ऊपर वाला मिटा देते हैं, ये चैप्टर का नाम था, उसको आप हेडिंग डाल लिए होंगे। नोट्स अपना खुद का बनाते चलिए तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, है ना। और देखिए वेद, वेद तो वेद का सीधा सीधा संबंध ये हर कोई जानता है, इतना तो पढ़ने वाला व्यक्ति को पता ही है कि वेद का संबंध सीधा सीधा वैदिक सभ्यता से था। वेद के बाद वेदांग लिखा गया, वेदांग में उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण, बहुत सारे पुराणों की, उसके बाद पुराणों की रचना किया गया। इसका नेक्स्ट हेडिंग है पुराण ही है। तो पहले वेद देखते हैं हम। तो वेद का जब रचना हुआ तो वेद आपका चार वेदों का रचना किया गया। कितना वेद का रचना किया गया? वेद का रचना हुआ तो वेद में चार वेदों का रचना हुआ। फर्स्ट में हम बता चुके हैं वेद चार वेद थे। तो वेद का रचना में चार वेद आपका ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और चौथा सामवेद, सामवेद, ये चारों वेद हुआ। तो इसलिए वेदों के द्वारा ही सभ्यता को वैदिक सभ्यता कहा गया है ना। तो ये वेद के बारे में जिक्र किया गया है, है ना। तो अब हम थोड़ा विस्तार से पढ़ते हैं, है ना। तो वेद को ना सबसे पहले बात, कोई भी किसी भी चीज़ को ना एक श्रेणी पे रखा जाता है, कोई भी चीज़ को एक श्रेणी पे रखा जाता है। तो हम देखते हैं वेद को ना जिस श्रेणी पे रखा गया उसे श्रुति कहा गया। वेद को जिस श्रेणी पे रखा गया उसको श्रुति कहा गया, श्रुति की श्रेणी पे रखा गया, श्रुति। और श्रुति का मतलब क्या होता है? सुना हुआ। श्रुति का मतलब होता है सुना हुआ। इसी श्रेणी पे वेद को रखा गया कि सुना हुआ बात है, है ना। वेदों को श्रुति की श्रेणी पर रखा गया है।
तो यहाँ पे चार वेदों के बारे में हो गया है, चार वेद अब लिख लीजिए, उसके बाद हम आगे बताते हैं तो कि अपौरुषीय निरुक्त है, ऋषियों के द्वारा आत्मसात किया गया, जो स्वयं देवों के द्वारा प्रस्तुत जबकि स्मृति। देखिए वेद जो है ना श्रुति के श्रेणी में रखा गया है, तो यहाँ पे बताया गया है वेद को, वेद को श्रुति के श्रेणी में रखा गया है, श्रुति के श्रेणी में रखा गया है, है ना। तो श्रुति की श्रेणी में वेद रखा गया है यहाँ पे। तो इसके विषय में, इसके विषय में कहा जाता है कि ये सुना हुआ है, है ना। और वेदों के विषय में यह मान्यता है कि अपौरुषीय और निरुक्त है। ये क्या है? अपौरुषीय और निरुक्त, अपौरुषीय, अपौरुषीय और निरुक्त है, एवं निरुक्त है, एवं निरुक्त है, ठीक ना। ये इसके विषय में कहा गया है, सुना हुआ है, सुना हुआ है, श्रुति किस लिए श्रेणी में है, और ये अपौरुषीय और निरुक्त है, है ना। इसका, इसके द्वारा, जिनके द्वारा ये आत्मसात किया गया है, जिनके द्वारा ये आत्मसात किया है वो ऋषियों के द्वारा किया गया है। ये ऋषियों के द्वारा आत्मसात किया गया है, ये ऋषियों के द्वारा खुद में, है ना, खुद में आत्मसात किया गया है। ये श्रुति की श्रेणी में है, चारों वेद है, जो चारों वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, इसको श्रुति की श्रेणी में पहली बात तो रखा गया था कि श्रुति का मतलब होता है सुना हुआ, ये सुना हुआ है, ये वेद जो है ये सुना हुआ है, जिसको अपौरुषीय और निरुक्त कहा गया है, अपौरुषीय और निरुक्त कहा गया है, जिसको आत्मसात स्वयं ऋषियों के द्वारा किया गया है, है ना। इसके बाद, इसके बाद जो प्राप्त हुआ स्मृति साहित्य की श्रेणी में रखा गया, उसके बाद जो हुआ उसको स्मृति में रखा गया है, जो याद किया गया है, स्मृति की श्रेणी में रखा गया है। क्या स्मृति, जो याद करने योग्य बताया गया है या सुनने के योग्य है, जो ऋषियों को केवल आत्मसात करने की आवश्यकता है, मतलब समझ रहे ना आप। ये जो वेद है ना, ये आप याद करिए ना करिए उसको फर्क नहीं पड़ता है कि ऋषियों के द्वारा है, जो अपौरुषीय निरुक्त बताया गया, जो ऋषियों के द्वारा आत्मसात किया गया, उन्हीं के द्वारा आप सुनिए और उसका ज्ञान को प्राप्त कीजिए। लेकिन जो स्मृति के तौर पे आपको रखना है, स्मृति की श्रेणी में रखा गया है, उसमें इपिक्स है, इपिक्स है, धर्मशास्त्र है, धर्मशास्त्र है, वेदांग है, वेदांग, उपनिषद है, उप उपनिषद है, उपनिषद है, पुराण है, ये सब आपका स्मृति की श्रेणी में रखा। इपिक्स में अब दो इपिक्स हमको पता है, महाभारत और रामायण, रामायण, ये इपिक्स आप इसको याद कीजिए, ये आपको स्मृति की श्रेणी में है, है ना, आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक ना। अब देखते हैं वेद, वेद शब्द का जो भी उत्पत्ति हुआ ना, विद से हुआ है। वेद शब्द का जो उत्पत्ति हुआ है, इस सबको नोट करते चलिएगा, बता रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अपना नोट्स बता रहे हैं। वेद, वेद शब्द का जो उत्पत्ति हुआ है ना, वेद शब्द का उत्पत्ति, वेद शब्द का उत्पत्ति जो विद से हुआ है, किससे हुआ है? विद से। और विद का मतलब होता है जानना, विद का मतलब होता है जानना। अब इतना जी हम फैक्ट्स बताते चल रहे हैं आपको, है ना। देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। ये सबको श्रुतिक श्रेणी में रखा गया है, है ना, जो सुना हुआ है, जिसको आप सुन सकते हैं। तो अपौरुषीय और निरुक्त है, जो केवल ऋषियों के द्वारा आत्मसात किया जाता है, ऋषियों के द्वारा आत्मसात किया जाता है, जो आप सुन सकते हैं केवल। लेकिन स्मृति की दृष्टि से देखिए, स्मृति की श्रेणी में रखा गया है इपिक्स को, इपिक्स को, धर्मशास्त्र को, वेदांग को, उपनिषद को, पुराण को, ताकि आप इपिक्स में दो इपिक्स है, महाभारत और रामायण, है ना। तो स्मृति इसको आप याद करके चलते हैं, है ना। अब यहाँ तक तो हम देख लिए, इसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लिए। अब वेद देखते हैं। वेद, वेद जो शब्द है ना, वेद शब्द की उत्पत्ति विद से हुआ है। वेद शब्द के जो संस्कृत भाषा के शब्द जो है ना, संस्कृत, इसका भाषा, वेद का भाषा क्या है, संस्कृत। और इसको डिटेल्स जाने तो कौन सा संस्कृत है, वैदिक संस्कृत, वैदिक संस्कृत इसका भाषा है। और लिपि तो देवनागरी। ये नोट्स करते चलिए, थोड़ा सा फैक्ट्स बता दिया आपको। वेद शब्द की उत्पत्ति जो हुआ है विद शब्द से हुआ है। विद का मतलब होता है जानना, यहाँ तक आप समझ गए, है ना। इसलिए इसका तात्पर्य होता है जानना, इसलिए इसका तात्पर्य होता है ना ज्ञान, ज्ञान को प्राप्त होता है, है ना। वेद चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, है ना। सबसे काव्यात्मक रचना है जिसमें बहुत सारी रचनाओं के दार्शनिक गंभीर का उत्कृष्टता है, है ना। प्रत्येक वेद में वेद के चार अंग हैं, है ना, जिसमें तीन बहुत से एक दूसरे से अलग नहीं किया संहिता है। सबसे पहले देखिए ये जो प्रत्येक वेद है ना, यहाँ पे बोला गया है कि प्रत्येक वेद है, चार वेद हैं, चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद। और प्रत्येक के चार उपांग है या अंग है। अंग प्रत्येक वेद के चार अंग है, अगर पूछे तो प्रत्येक वेद के चार अंग है। फिर से आता है वेदांग, जिसको संहिता कहते हैं, वेदांग या संहिता कहते हैं। संहिता में कौन कौन सा आता है? संहिता में अरण्यक, अरण्यक इसका मतलब होता है जंगल, जंगल में रहने वाले जो साधु संत है। फिर से ब्राह्मण, ब्राह्मण, और एक आपका आता है क्या, एक उपनिषद, उपनिषद, ये आपका संहिता में आता है। हम पहले बता चुके थे आपका, उसे पहले अब देखें उसमें हम बता चुके थे, है ना, इन सभी के बारे में। तो थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं उसके बाद किस चीज़ का जिक्र है, ठीक है। अब ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा बताया गया यहाँ पे, ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा फैक्ट नोट्स कर लीजिएगा आप। ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। आप ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स नोट्स कर लीजिएगा, उसके बाद हम इसको आगे का क्लास में विस्तार से बताएंगे, ठीक ना। तो ऋग्वेद के बारे में फैक्ट्स हम नोट करते हैं। यहाँ पे हो गया होगा आप लोगों का, हाँ ठीक है।
देखते हैं ऋग्वेद, इसको देखते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे पहले देखते हैं दस मंडल, दस मंडल है, दस सौ अट्ठाईस, दस सौ अट्ठाईस श्लोक है कि ऋचाएँ हैं, श्लोक है कि ऋचाएँ हैं, दस सौ अट्ठाईस, दस सौ अट्ठाईस सूक्त है, दस सौ अट्ठाईस सूक्त है। ये सब फैक्ट्स हैं, <clears throat> ये सब फैक्ट्स हैं। दस मंडल में विभाजित है, दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं, है ना, ऋग्वेद में। और उसके बाद थोड़ा सा नोट्स कर लीजिएगा। चलिए, तो हम लोग ऋग्वेद के बारे में विस्तार से कल के क्लास में जानेंगे, है ना, कि ऋग्वेद, ऋग्वेद के बारे में हम लोग कल विस्तार से आगे के क्लास में जानेंगे, ताकि कुछ फैक्ट्स हमें जोड़ना भी है, ठीक ना। तो मैं आपसे निवेदन करता हूं कि इस चैनल को आप like share और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हम आगे के क्लास का वीडियो लेक्चर आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो और आप पर्यावरण पारिस्थितिकी का झारखंड का भी हम लोग कंप्लीट कराने की कोशिश कर रहे हैं इस वीडियो लेक्चर और इस चैनल के माध्यम से, इसलिए आप ठीक है, धन्यवाद।